Madhya Pradesh सरकार MP E Uparjan रबी फसलों के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित कर रही है 2020-21 पर। अब वे सभी किसान जो रबी सीजन की अपनी कृषि उपज यानी गेहूं गेहूं को न्यूनतम समर्थन मूल्य पर सरकार को बेचना चाहते हैं, ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इस प्रयोजन के लिए उन्हें किसान ई कोड के माध्यम से आधिकारिक वेबसाइट पर MP E Uparjan Rabi 2020-21 किसान पंजीकरण ऑनलाइन करना होगा। इसके अलावा उपयोगकर्ता भी डाउनलोड कर सकते हैं। मप्र राज्य में रबी उत्थान के लिए प्रारंभ तिथि 15 अप्रैल 2020 है। मप्र सरकार किसानों से अनुरोध है कि केवल एसएमएस में निर्दिष्ट तिथि पर किसानों को अपनी फसल खरीद केंद्रों पर लेनी चाहिए। भोपाल, इंदौर और उज्जैन जिलों के किसानों को शुरू की तारीख से बेचने वाली फसलों के लिए अनुमति नहीं दी जाएगी क्योंकि ये वर्तमान में कोरोना वायरस के हॉटस्पॉट हैं। मप्र सरकार द्वारा गेहूं खरीद केंद्रों की कुल संख्या में वृद्धि की गई है। यहां तक खरीद केंद्रों पर प्रत्येक किसान को उपन्यास कोरोना वायरस के प्रकोप को रोकने के लिए सामाजिक दूरी सुनिश्चित करनी चाहिए। गेहूं की फसल के लिए एमएसपी रुपए में तय किया गया है, 1925 प्रति क्विंटल है। MP E Uparjan Rabi 2020-21 किसान पंजीकरण फॉर्म ऑनलाइन के लिए किसानों के ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की पूरी प्रक्रिया नीचे दी गई है। योजक चिन्ह। सबसे पहले आधिकारिक वेबसाइट पर जाएं। मुखपृष्ठ पर आरबीबी उपार्जन 2020-21 किसान पंजीयन आवेदन लिंक पर क्लिक करें। विवरण बॉक्स में दिए गए सभी सीधे लिंक अधिक राज्य और केंद्र सरकार की योजनाओं के लिए सदस्यता लेते हैं। नए खुले पृष्ठ पर किसान कोड से संबंधित जानकारी प्राप्त करें पर क्लिक करें जैसा कि दिखाया गया है। फिर MP E Uparjan किसान ऑनलाइन पंजीकरण फॉर्म 2020-21 दिखाई देगा। यहाँ आवेदक आवेदन, किसान कोड या मोबाइल नंबर या समग्र संख्या दर्ज कर सकते हैं और किसानों के विवरण दर्ज कर सकते हैं। अंत में आवेदक किसान पंजीकरण प्रक्रिया को पूरा करने के लिए सबमिट बटन पर क्लिक कर सकते हैं। इसके अलावा प्रत्येक किसान को तब अपने पंजीकृत मोबाइल नंबर पर एक एसएमएस मिलेगा जिसमें मंडियों में खरीद की तारीख बताई जाएगी। तब किसान अपनी गेहूं की फसल रबी सीजन के लिए बेच सकेंगे और उचित भुगतान प्राप्त कर सकेंगे। MP E Uparjan 2020-21 MSP में गेहूं प्रोक्योरमेंट।
सीएम शिवराज सिंह चौहान ने आधिकारिक ट्वीट में मंडियों में किसानों से रबी फसलों की खरीद की आधिकारिक घोषणा की है। खरीद में किसानों की सहायता के लिए गेहूं के खरीद केंद्रों की कुल संख्या को बढ़ाया गया है। यह सलाह दी जाती है कि जो किसान किसी बीमारी से पीड़ित है या पुरानी जरूरत है, वे स्वयं खरीद केंद्र पर न आए, उन्हें तभी आना चाहिए जब गेहूं बेचने की बारी आए। MP Uparjan mobile app download करने के लिए पर उसी आधिकारिक वेबसाइट पर जाएं। होमपेज पर e-uparjan किसान मोबाइल ऐप्स लिंक पर क्लिक करें या सीधे नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करें। MP E Uparjan किसान मोबाइल एप्लीकेशन दिखाए गए अनुसार दिखाई देगा। इस ऐप को डाउनलोड करें, इसे अपने स्मार्टफोन पर इंस्टॉल करें और फिर वित्त वर्ष 2020-21 के लिए गेहूं बेचने के लिए अपने मोबाइल फोन पर किसानों का पंजीकरण करें। के लिए Helpline Number 2020-21 गेहूं खरीद केंद्रों पर किसी भी शिकायत, प्रश्न या गेहूं की बिक्री या पंजीकरण कराने में किसानों के लिए किसान संपर्क कर सकते हैं। योजक चिन्ह। Helpline Number 181। आधिकारिक वेबसाइट। इंदौर, भोपाल और उज्जैन के तीन जिलों में गेहूं की फसल की बिक्री बाद की तारीख में बढ़ती संख्या को ध्यान में रखते हुए होगी। इन जिलों में COVID-19 के मामले। विवरण बॉक्स में दिए गए सभी सीधे लिंक अधिक राज्य और केंद्र सरकार की योजनाओं के लिए सदस्यता लेते हैं।